Hello students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। आज हम करने वाले हैं क्लास सेवन की Worksheet नंबर 27। आज की Worksheet सामाजिक विज्ञान हमारे अतीत भाग दो से ली गई है, जिसमें हम लोग मुगल साम्राज्य को पढ़ रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखें कि मुगलों की आमदनी का प्रमुख साधन किसानों की उपज से मिलने वाला राजस्व था। मुगल साम्राज्य में कोई बहुत बड़े-बड़े उद्योग नहीं थे कि टैक्स मिलता था या फिर लोगों पर इनकम टैक्स वगैरह नहीं लगा हुआ था। विदेश व्यापार बहुत कम था, इसलिए राज्य की आमदनी का मुख्य स्रोत जो था वह जो वहाँ के किसान उपज पैदा करते थे ज़मीन पर, तो उस उपज पर जो राजस्व टैक्स होता था वहीं राज्य को मिलता था, मुगल साम्राज्य को मिलता था और उसी से मुगल साम्राज्य का खर्च चलता था। तो मुगलों की आमदनी का प्रमुख साधन किसानों की उपज से मिलने वाला राजस्व था। इस चीज़ को हमने समझ लिया। अधिकतर स्थानों पर किसान ग्रामीण कुलीनों यानी कि मुखिया या स्थानीय सरदारों के माध्यम से राजस्व देते थे। किसान भी कैसे राजस्व देते थे? मान लीजिए एक गांव में कोई एक मुखिया है, अब सारे किसान क्या काम करेंगे कि इस मुखिया के घर अपना अपना राजस्व पहुंचाएंगे, अपना अपना टैक्स पहुंचाएंगे। यह मुखिया जमींदार को देगा और जमींदार मुगल सरदार को देगा, मुगल खजाने में उस धन को जमा करेगा। तो इस तरह से स्थानीय मुखिया या स्थानीय सरदारों के माध्यम से राजस्व देते थे। उसके बाद है समस्त मध्यस्थों के लिए, चाहे वे स्थानीय ग्राम के मुखिया हों या फिर शक्तिशाली सरदार हों, मुगल एक ही शब्द जमींदार का प्रयोग करते थे। ये जमींदार शब्द मुगलों ने ही प्रयोग किया है। और जमींदार किसको कहते थे? जमींदार स्थानीय सरदार को कहते थे, आ, या जितने भी मध्यस्थ होते थे किसानों से टैक्स लेकर राज्य में मुगल दरबार में जमा किया करते थे, तो इन बिचौलियों को जमींदार कहा जाता था। और वो या तो गांव के मुखिया होते थे या फिर गांव के कोई शक्तिशाली सरदार होते थे।
उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, यहाँ एक चित्र दिखाया गया है, उस चित्र को आप ध्यान से देखिए। इस चित्र में दिखाया गया है कि यह सैनिक है और यहाँ लोगों पर अत्याचार कर रहा है, मार रहा है, पीट रहा है और ये लोग हाथ जोड़कर इससे कुछ दया करने की भीख मांग रहे हैं और यहाँ एक सैनिक किसान से कुछ प्राप्त कर रहा है। तो शाहजहां के राजकाल का ये एक लघु चित्र है। यह चित्र तब का है जब शाहजहां राजा था। आप जानते हैं कि सबसे पहले बाबर था, बाबर के बाद हुमायूं हुआ और हुमायूं के बाद अकबर आया, अकबर के बाद जहांगीर आया और जहांगीर के बाद शाहजहां का स्थान था, शाहजहां। इस तरह से उनका फैमिली ट्री था। तो शाहजहां के राजकाल का एक लघु चित्र जिसमें उसके पिता के समय के भ्रष्टाचार के बारे में दिखाया गया है। मतलब भ्रष्टाचार उस समय भी होते थे और इन भ्रष्टाचारों से लोग त्रस्त थे, इस चीज को इस चित्र में दिखाया गया है। उसके बाद कुछ क्षेत्रों में जमींदार इतने शक्तिशाली थे कि मुगल प्रशासकों द्वारा शोषण किए जाने की स्थिति में विद्रोह कर सकते थे। मतलब कि कहीं-कहीं के जमींदार बहुत शक्तिशाली थे। यही कारण था कि पश्चिम बंगाल में जब औरंगजेब के समय में मुगल शासन कमजोर हुआ तो वहाँ के जमींदारों ने, जैसे अलीवर्दी खां हुआ या फिर सिराजुद्दौला हुआ, ये सब लोग धीरे-धीरे मुगल साम्राज्य से अपना नाता तोड़ लिए और तोड़ने के बाद अपनी नई राजधानी बसा लिए, नए साम्राज्य बना लिए। दक्षिण में हैदराबाद में भी वही हुआ। तो इस तरह से कुछ-कुछ ऐसे जमींदार हुए जो कि जब मुगल प्रशासक उनका शोषण करते थे तो वो विरोध भी करते थे और इतने शक्तिशाली थे कि मुगल शासन के कमजोर पड़ने पर तुरंत उन्होंने अपना राज्य स्थापित कर लिया था। कभी-कभी एक ही जाति के जमींदार और किसान मुगल सत्ता के खिलाफ मिलकर विद्रोह कर देते थे। कभी-कभी क्या होता था कि जब एक ही जाति के, मान लीजिए अगर कोई राजपूत जाति का जमींदार है और उस तरह के बहुत सारे हैं, तो ये लोग मिलकर मुगल शासन के खिलाफ विद्रोह कर देते थे। या फिर बहुत किसान हैं, अगर किसानों पर कुछ सैनिक ज्यादती करते तो किसान भी विद्रोह कर देते थे। उसके बाद सत्रहवीं सदी के आखिर में, सत्रहवीं सदी मतलब 1650 के बाद, आखिर कह रहा है ना, तो 1650 प्लस की स्थिति में ऐसे किसान विद्रोहों ने मुगल साम्राज्य के स्थायित्व को चुनौती दी। ऐसे बहुत से किसान विद्रोह हुए जो कि मुगल स्थायित्व, मुगल साम्राज्य के स्थिर रहने को चुनौती दिए और विद्रोह पर उतारू हुए। अब देखते हैं मुगल साम्राज्य। अकबर के राजस्व मंत्री टोडरमल ने 10 साल मतलब 1570 से 1580 की कालावधि के लिए कृषि की पैदावार, कीमतों और कृषि भूमि का सावधानी पूर्वक सर्वेक्षण किया। मतलब कि टोडरमल अकबर का राजस्व मंत्री था और 10 बरस तक इन्होंने कृषि पर बहुत काम किया और कृषि की भूमि, पैदावार और उसके कीमत पर सर्वेक्षण किया, जानकारी दी। प्राप्त आंकड़ों के आधार पर प्रत्येक फसल पर नकद के रूप में राजस्व निश्चित किया गया। मतलब प्रत्येक फसल का निश्चित किया गया कि एक एकड़ में कितना राजस्व देना होगा। उसके बाद प्रत्येक सूबे, सूबे मतलब प्रांत, हमने बताया कि मुगल साम्राज्य कई प्रांतों में बटा हुआ था, जिनको कि हम लोग मनसब बोलते थे, ठीक ना, या सूबा, इसमें जो शासन करने वाले होते थे मनसबदार, सूबेदार कहलाते थे। तो यह कई प्रांतों में बटा हुआ था और प्रत्येक की हर फसल के लिए राजस्व दर की अलग-अलग सूची बनाई गई। राजस्व प्राप्त करने की इस व्यवस्था को जब्त कहा जाता था। मतलब कि सूबा, प्रांत, मंडल, ये सब जो अलग-अलग सूची बनाई गई और हर मंडल से अलग-अलग तरह का जो राजस्व लिया जाने लगा, तो इस राजस्व लेने की क्रिया को जब्त कहा जाता था। जब्त व्यवस्था उन स्थानों पर प्रचलित थी जहां पर मुगल प्रशासनिक अधिकारी भूमि का निरीक्षण कर सकते थे। मतलब जहां तक मुगल के प्रशासनिक अधिकारी जा सकते थे वहां तक की व्यवस्था पर जब्त लिया जाता था और सावधानी पूर्वक हिसाब रख सकते थे। मतलब कि जहां जाना, निरीक्षण करना सुलभ था, वहां जब्त प्रणाली लागू की गई थी। ऐसा निरीक्षण गुजरात और बंगाल जैसे प्रांतों में संभव नहीं हो पाया। तो बच्चों, ये थी हमारी आज की Worksheet और आज की Worksheet में हमने मुगल साम्राज्य के राजस्व के बारे में जाना है, मुगल साम्राज्य के आय के बारे में जाना है। अब इससे संबंधित कुछ प्रश्न हैं, उन प्रश्नों के उत्तर भी लिखने हैं। यहाँ कुल पाँच प्रश्न दिए गए हैं। मुगलों की आमदनी का प्रमुख साधन क्या था, मुगल साम्राज्य में जमींदार की क्या भूमिका थी, अकबर के राजस्व मंत्री का नाम क्या था, जब्त शब्द से आप क्या समझते हैं, जब्त व्यवस्था कहाँ अधिक प्रचलित थी। तो चलिए आंसर शीट पर अब इन सभी आंसर के प्रश्नों के आंसर देखते हैं।
प्रश्न एक, मुगलों की आमदनी का प्रमुख साधन क्या था? तो इसका उत्तर है, मुगलों की आमदनी का प्रमुख साधन किसानों की उपज से मिलने वाला राजस्व था। उसके बाद प्रश्न दो है, मुगल साम्राज्य में जमींदार की क्या भूमिका थी? तो इसका उत्तर है, मुगल साम्राज्य में जमींदार शासक और किसानों के बीच मध्यस्थता का काम कर राजस्व एकत्रित करते थे। उसके बाद प्रश्न तीन है, अकबर के राजस्व मंत्री का क्या नाम था? तो इसका उत्तर है, अकबर के राजस्व मंत्री का नाम टोडरमल था। नेक्स्ट है प्रश्न चार, जब्त शब्द से आप क्या समझते हैं? तो इसका उत्तर है, राजस्व प्राप्त करने की व्यवस्था को जब्त कहा जाता था। और प्रश्न पांच है, जब्त व्यवस्था, ये जब्त होगा, इसको आप जब्त पढ़ेंगे। जब्त व्यवस्था कहाँ अधिक प्रचलित थी? तो इसका उत्तर है, जब्त व्यवस्था उन स्थानों पर अधिक प्रचलित थी जहां पर मुगल प्रशासनिक अधिकारी भूमि का निरीक्षण कर सकते थे और उनका सावधानीपूर्वक हिसाब रख सकते थे। तो बच्चों, ये थी हमारी आज की Worksheet और आज की Worksheet में हमने मुगल राजस्व व्यवस्था के बारे में जाना। इसी के साथ ये Worksheet समाप्त होती है। मिलते हैं नेक्स्ट Worksheet में। Thank you.